नमस्कार, आप देख रहे हैं deswa न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। इश्क की कहानियां तो आपने बहुत सुनी होगी, हीर रांझा से लगायत लैला मजनू तक, लेकिन दीवानों की फहरिस्त अभी समाप्त नहीं हुई है। दीवाने गाहे बगाहे हमेशा देखने को मिल जाते हैं। ऐसा ही मामला एक नालंदा से आया हुआ है, जहां पर एक दीवाने की जमकर पिटाई हो गई। दीवाने की कैसे पिटाई हुई और कहां हुई, ये हम देखते हैं वीडियो में और जानते हैं। जी हाँ, ये अजीबोगरीब मामला नालंदा से आया है। यहाँ एक युवक को इश्क का जुनून महंगा पड़ गया। उसका वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि युवक पीला शर्ट पहनकर स्टेज पर जयमाला के दौरान चढ़ गया और प्रेमिका को जयमाला पहनाने के बाद उसके मांग में सिंदूर डाल दिया। इसके बाद युवक को लड़की के परिवार वालों ने पकड़कर खूब धुनाई कर दी, जिसे गंभीर अवस्था में इलाज के लिए प्रेमी के परिवार वालों ने आनन फानन में इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया, जहां डॉक्टर ने प्राथमिक उपचार के बाद उसे हायर सेंटर रेफर कर दिया है। मामला हरनौत थाना क्षेत्र के मुबारकपुर गांव का है। बारात उसी इलाके के नंदा बीघा गांव से आई थी। गांव के शैलेंद्र रावत के पुत्र मुकेश कुमार का गांव की बरन पासवान की पुत्री ललिता कुमारी से एक साल से ज्यादा वक्त से प्यार चल रहा था। जब इसकी भनक लड़की के परिवार वालों को मिली तो आनन फानन में उसकी शादी तय कर दी गई, जिसकी शादी मंगलवार को थी। तभी प्रेमी पूर्व से प्लानिंग में था। शादी की रात जब जयमाला की रस्म चल रहा था, उसी दौरान प्रेमी स्टेज पर चढ़ गया और अपनी प्रेमिका को जयमाला पहनाकर उसके मांग में सिंदूर डाल दिया।
के चलते हुआ है, प्यार करते थे।
अच्छा।
तो बोले कि हम शादी करेंगे और वो लड़की वाला के माँ बाप है दूसरा से शादी करवा रहे थे, इसलिए मार पड़ते। वो लड़का लड़की बोली ना फोन करके कि जयमाला पर मुझको सेंदूर दे देना और ना तो मैं ढक पर।
हाँ।
तो सीधा जब जयमाला जब हो रहा था ना तो जाकर सेंदूर डाल दिए, इसलिए सभी मारा पीटा।
अच्छा, ये कौन है आपके?
ये मेरा देवर है।
तो मतलब सिंदूर डाल दिया था वहाँ स्टेज पर, मारा वही लोग
अच्छा।
हाँ, हमारा उन लड़की के चचा भाई बाप उप सब मारा।
लड़के लड़।
लोगों की माने तो सिंदूर देने के बाद प्रेमी को प्रेमिका के ससुराल वालों ने पकड़ लिया और उसकी जमकर पिटाई कर दी। सूचना के बाद पुलिस की टीम गांव पहुंची और वर वधू के परिवार वालों को समझाकर शादी पूरी कराने का प्रयास किया, लेकिन लड़के वाले नहीं माने। फिलहाल लड़की की शादी टूट चुकी है। तो दीवाने की जमकर पिटाई हो गई और दीवाना जो है अभी दर्द में अस्पताल में भर्ती है। deswa न्यूज़ के लिए नालंदा से मेरे सहयोगी महमूद आलम की रिपोर्ट। deswa न्यूज़ पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।